नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज की खबरें। अमेरिकी संसद में इजरायली PM के संबोधन का कई सांसदों ने किया बहिष्कार, हजारों लोग विरोध में सड़कों पर उतरे। इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने अमेरिकी संसद को बुधवार को संबोधित किया। उनके भाषण का कुछ शीर्ष सांसदों ने बहिष्कार किया। वहीं हजारों लोगों ने विरोध प्रदर्शन करते हुए देश की राजधानी वाशिंगटन की ओर मार्च किया। उन्हें रोकने के लिए पुलिस ने मिर्च स्प्रे का इस्तेमाल किया। नेतन्याहू ने अपने संबोधन के दौरान गाजा में जारी युद्ध का बचाव किया और अमेरिकी प्रदर्शनकारियों की निंदा की। उन्होंने नौ महीने से जारी युद्ध में पूर्ण विजय होने तक इसे जारी रखने का संकल्प लिया। उन्होंने हमास के खिलाफ जंग में अमेरिका की ओर से दी जा रही मदद को बढ़ाने का अनुरोध किया। अगला, भारत के जम्मू-कश्मीर, मणिपुर समेत इन इलाकों में ना जाएं, अमेरिका की अपने नागरिकों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी। अमेरिका ने अपने नागरिकों से मणिपुर, जम्मू-कश्मीर, भारत पाकिस्तान सीमावर्ती इलाकों में नहीं जाने के लिए कहा है। इसके अलावा भारत के मध्य और पूर्वी हिस्सों जहां पर नक्सली सक्रिय हैं, वहां भी यात्रा करने से मना किया है। भारत के लिए संशोधित यात्रा एडवाइजरी में अमेरिका के विदेश विभाग ने कहा कि उसने पूर्वोत्तर राज्यों के जानकारी के साथ इसे अपडेट किया है। अगला, चीन की सेना के पास है ग्रेनेड स्नाइपर गन। आपने अक्सर स्नाइपर गन की बातें, कहानियां सुनी होंगी जो बेहद दूर से गोली मारकर टारगेट को गिरा देता है। लेकिन अब चीन ने स्नाइपर ग्रेनेड लॉन्चर बना डाला है, जिसके जरिए 600 मीटर की दूरी तक किसी भी चीज को निशाना बनाया जा सकता है। इस गन का नाम है L G five Q L U eleven. असल में यह anti material rifle grenade launcher है। इसका इस्तेमाल चीन कई सालों से कर रहा है। इस गन को नॉरिको नॉरिंको कंपनी ने बनाया है। अगर इस गन को बाईपॉड यानी पैर, दो पैर वाले स्टैंड पर लगाते हैं तो इसका वजन बारह दशमलव नौ किलोग्राम होता है। अगला, DRDO ने पहले पृथ्वी टू मिसाइल दागी, फिर किया इंटरसेप्टर मिसाइल का सफल परीक्षण। DRDO ने 24 जुलाई को कमाल का काम किया है। ओडिशा के बालासोर स्थित अब्दुल कलाम आइलैंड से पहले पृथ्वी टू न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल दागी। इसके बाद इंटरसेप्टर मिसाइल AD one launch किया। यह टेस्ट शाम को सवा चार बजे किया गया। इस टेस्ट के लिए 10 गांव के दस हजार पाँच सौ इक्यासी लोगों को शिफ्ट किया गया था।
अब समझ लेते हैं कि ये इंटरसेप्टर मिसाइल क्या है। AD वन एक समुद्र आधारित एंडो एटमॉस्फेरिक बीएमडी इंटरसेप्टर मिसाइल है। ये मिसाइल पाकिस्तान या चीन की तरफ से आने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों को वायुमंडल के नज़दीक ही नष्ट कर देगी। यानी भारत की मिलिट्री भविष्य में देश की तरफ आने वाली किसी भी मिसाइल को हवा में नष्ट कर देगी। इस मिसाइल के दो वेरिएंट्स है, पहला है AD one, दूसरा AD टू। अगला, दिल्ली-मुंबई का कवच दुश्मन देश का हर घातक हमला फेल कर देगा भारत का नया ब्रह्मास्त्र AD one. DRDO ने जिस मिसाइल का परीक्षण किया है उससे दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों को हवाई कवच मिल सकता है। ये ऐसी एंटी बैलिस्टिक इंटरसेप्टर मिसाइल प्रणाली है जो किसी भी दुश्मन देश की बैलिस्टिक मिसाइलों को जमीन से कई किलोमीटर ऊपर ही खत्म कर देगी। दुनिया के सभी बड़े देशों के पास बैलिस्टिक मिसाइल है जिनमें रासायनिक, जैविक, पारंपरिक या परमाणु हमला किया जा सकता है। भारत के पास भी ताकतवर बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। पड़ोसी दुश्मन मुल्कों यानी चीन और पाकिस्तान के पास भी ये मिसाइलें हैं, लेकिन इनके मिसाइल हमले को बर्बाद करने के लिए भारत ने ब्रह्मास्त्र बना लिया है। इसके सफल परीक्षण भी कर लिए हैं, यानी एंटी बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर। इस ब्रह्मास्त्र का नाम है BMDS यानी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम। इसमें इस्तेमाल की गई इंटरसेप्टर मिसाइल का नाम AD one, यानी अब दुनिया की कोई भी बैलिस्टिक मिसाइल जिसकी रेंज 5000 किलोमीटर से ज़्यादा है उसे भारत की धरती पर गिरने से पहले ही वायुमंडल में ख़त्म कर दिया जाएगा। अगला, अलास्का एयर डिफेंस जोन में दिखे चीन और रूसी लड़ाकू विमान, US ने मौके पर भेजे फाइटर जेट। उत्तरी अमेरिकी एरोस्पेस डिफेंस कमांड यानी NORAD ने बुधवार को बताया कि उसने अलास्का के तट के पास बमों से लैस चीन और रूस के दो लड़ाकू विमानों को देखा। इन विमानों को रोकने के लिए उन्होंने मौके पर अपने फाइटर प्लेन भेजे। उत्तरी अमेरिकी एयर एरोस्पेस डिफेंस कमांड ने कहा कि उसने दो रूसी टी यू नाइन्टी फाइव और दो चीनी एच सिक्स सैन्य विमान का पता लगाया, जो अलास्का एयर डिफेंस identification zone में काम कर रहे थे। धन्यवाद।